हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे Hairy Tongue के बारे में। Hairy Tongue को हम lingua villosa nigra भी कहते हैं। ये बेसिकली क्या होता है, एक हार्मलेस ओरल कंडीशन होती है जो कि टेम्प्ररी होती है, कुछ टाइम के लिए ही होती है। और क्यों हो जाते हैं तो टेम्प्ररी है तो किसी चीज़ की वजह से होती है, मतलब हमारी बॉडी में कुछ चेंजेस आए हैं उनकी वजह से हो रही है। वो हम अभी पढ़ेंगे कि क्यों हो रही है। इसको Hairy Tongue बोलते हैं क्योंकि ये डार्क फरी अपीयरेंस टंग का होता है। फरी मतलब बाल जैसा दिख होता है और ब्लैकिश, डार्किश या ब्राउनिश कलर की होती है, इसलिए इसको Hairy Tongue बोलते हैं। अब इसके कॉजेज़ की बात करें तो अब हम जानते हैं कि ये Hairy Tongue क्यों, मतलब किस वजह से हो जाती है। इसमें क्या होता है कि buildup of dead skin cells on papilla, जो हमारा ये टंग है, टंग के पीछे छोटे-छोटे से बहुत सारे डॉट्स होते हैं, वो पेपिलेज होते हैं हमारे टंग के। तो यहाँ पे क्या होता है, डेड स्किन सेल्स का यहाँ पे एक्यूमुलेशन हो जाता है, बिल्डअप हो जाता है। अभी डेड स्किन सेल्स जम तो रही है टंग के ऊपर, टंग के जो पेपिलाज है वहाँ पर डेड स्किन सेल्स आ रही है, लेकिन वो कैसे आ रही है तो वो अब पढ़ते हैं। ये आ रही है ड्यू टू एक्सेसिव स्मोकिंग और एक्सेसिव ड्रिंकिंग ऑफ टी और टोबैको। अगर हम किसी चीज़ का ज़्यादा इंटेक कर रहे हैं, इनमें से बहुत ज़्यादा स्मोकिंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा टी कंजप्शन कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा टोबैको ले रहे हैं, इससे क्या होता है, ये हमारे टंग के जो पेपिलाज होते हैं उनको 15 टाइम्स लॉन्गर ग्रो करवा देती है। मतलब जो हमारे पेपिलाज नॉर्मल हैं तो हम इन चीज़ों का ज़्यादा मात्रा में कंजप्शन कर रहे हैं तो हमारे पेपिलाज अपनी नॉर्मल, अ, साइज़ से 15 टाइम्स ज़्यादा बड़े हो जाते हैं, थोड़े ज़्यादा ऊपर उभरे उभरे हो जाते हैं। ये तो फर्स्ट कंडीशन होगी कि इन तीनों चीज़ों की अधिक कंजप्शन से ऐसा हो रहा है। इसके अलावा जो आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन है, क्योंकि ऐसा हर व्यक्ति कर रहा है, वो क्या कर रहा है, we are taking some antibiotics, medicines लेते हैं, बुखार आया, सर दर्द हुआ, गला ख़राब हुआ, एक्स वाई जेड कोई भी बीमारी हुई, एंटीबायोटिक्स ले रहे हैं। तो ये एंटीबायोटिक्स क्या करते हैं, destroying our oral hygiene by killing good micro organisms of oral cavity. हमारे माउथ के अंदर कुछ गुड ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो हमारे माउथ का और हमारी ओरल कैविटी का हाइजीन मेंटेन करके रखते हैं, या उनकी जो भी एक एरिया होता है ना सराउंडिंग, उसको क्लीन साफ करके रखना है, वो ऐसा रखते हैं। तो ये एंटीबायोटिक्स जब हम लेते हैं, ये क्या करते हैं, हमारे उन गुड बैक्टीरियाज़ को, उन गुड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किल कर देती है, डिस्ट्रॉय कर देती हैं, ख़त्म कर देती हैं। तो उसकी वजह से हमारी जो माउथ की हाइजीन है वो मेंटेन नहीं रहती, हमारे पेपिलाज भी ग्रो कर जाते हैं और हम जो चीज़ें खा रहे हैं वो चीज़ें स्टिक हो रही हैं जीभ के ऊपर, उसकी वजह से धीरे धीरे हमारे जीभ का कलर टर्न होने लगता है, ब्लैकिश येलोइश डार्क कलर का टर्न होने लगता है। ये तो कलर हो गया। अब फरी अपीयरेंस आता है हमारे पेपिला से। जो पेपिलाज अपने साइज़ से ज़्यादा बड़े हो गए तो वो बड़े बड़े से दिखते हैं, इसलिए दूर से हम देखेंगे जब जीभ को तब लगता है कि ये इस यहाँ पे हेयरी अपीयरेंस लगता है। हेयरी अपीयरेंस पेपिलाज की वजह से आया आता है और कलर हमारा ओरल हाइजीन के डिस्ट्रॉय होने की वजह से आ जाता है, क्योंकि हम जो चीज़ें खा रहे हैं वो वहाँ पे स्टिक हो रही, कलर भी आ रहे हैं और बड़े पेपिला से हेयरी अपीयरेंस आ रहा है। तो ये है Hairy Tongue. Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।